Subscribe, like, share and comment.
Hello बच्चों, आज मैं ठेले पर हिमालय पाठ को पढ़कर विस्तार से समझाने की कोशिश करती हूँ। अच्छा बच्चों, आपको मैं लेखक के बीते हुए कल में लेके जा रही हूँ। ठेले पर हिमालय खास दिलचस्प शीर्षक है ना? और यकीन कीजिए, इसे बिल्कुल ढूंढना नहीं पड़ा, बैठे बिठाए मिल गया। अभी कल की बात है, मैं एक पान की दुकान पर अपने अल्मोड़ा वासी मित्र के साथ खड़ा था कि तभी ठेले पर बर्फ की
सीलें लादे हुए बर्फ वाला आया।
ठंडी चिकनी चमकती बर्फ से भाप उड़ रही थी। वे क्षण भर उस तरफ को देखते रहे, उड़ती हुई भाप में खोए रहे और खोए खोए से ही बोले,
यही बर्फ तो हिमालय की शोभा है।
और तत्कालीन शीर्षक मेरे मन में
कौंध गया। ठेले पर हिमालय। सच तो ये है कि सिर्फ बर्फ के बहुत निकट से देख पाने के लिए ही हम लोग कोशिनी गए थे। नैनीताल से रानीखेत और रानीखेत से मझकाली के भयानक मोड़ को पार करते हुए कोशी, कोशी से एक सड़क अल्मोड़े चली जाती है, दूसरी कोसिनी। कितना कष्टप्रद, कितना सूखा और कितना कुरूप है, कुरूप यानी बदसूरत वे रास्ता। पानी का कहीं नामो निशान नहीं, सूखे भूरे पहाड़, हरियाली का नाम नहीं, ढालों को काटकर बनाए हुए टेढ़े मेढ़े रास्ते। कोसी पहुंचते ही सभी के चेहरे पीले पड़ चुके थे। कोसी से बस चली तो रास्ते का सारा दृश्य बदल गया था। सुडल पत्थरों पर कल कल करती हुई कोशी, किनारे के छोटे छोटे सुंदर गांव और हरे मखमली खेत कितने ही सुंदर है। सोमेश्वर की घाटी हरी भरी।
एक के बाद एक बस स्टैंड पड़ते थे। छोटे छोटे पहाड़ी डाकखाने, चाय की दुकानें और कभी कभी कोशी या उसमें गिरने वाले
नदी नालों
पर बने हुए पुल। कहीं कहीं सड़क निर्जन चीड़ के जंगल से गुजर जाती थी। सोमेश्वर की घाटी के उत्तर में जो ऊंची पर्वतमाला है, उस पर बिल्कुल शिखर पर कौसानी बसा हुआ है। कौसानी से दूसरी ओर फिर ढाल शुरू हो जाती है। कौसानी के अड्डे पर जाकर बस रुकी। छोटा सा बिल्कुल उजड़ा सा गांव और बर्फ का तो कहीं नामो निशान ही नहीं। ऐसे लगा जैसे हम
ठगे गए हैं।
बस से उतरते समय मैं बहुत खिन्न था। बस से उतरा ही था कि जहाँ का तहाँ
पत्थर की
मूर्ति सा स्तब्ध खड़ा रह गया। कितना अपार सौंदर्य बिखरा था सामने की घाटी में। पर्वतमाला ने अपनी आंचल में यह जो कत्योर की रंग बिरंगी घाटी छिपा रखी है, इसमें किन्नर और यक्ष ही तो वास करते होंगे। पचासों मील चौड़े ये घाटी,
हरे मखमली कालीने जैसे खेत,
सुंदर गेरू की शिलाएं काटकर बनाई हुई लाल लाल रास्ते, जिनके ओ किनारे सफ़ेद सफ़ेद पत्थरों की
कतार।
और इधर उधर से आकार आपस में उलझने वाली, उलझ जाने वाली बेलों की लड़ियों से लड़ियों सी नदियाँ। मन में बेसख्ता यानी बेढंगा यही आया है कि इन बेलों की लड़ियों को उठाकर कलाई में लपेट लूं, आंखों से लगा लूं। अकस्मात यानी अचानक हम एक दूसरे ही लोक में चले गए थे। इतना सुकुमार, इतना सुंदर, इतना सजा हुआ और इतना निष्कलंक कि लगा इस धरती पर तो जूते उतारकर पांव पोंछकर आगे बढ़ना चाहिए। बच्चों, यहाँ पे निष्कलंक यानी क्लीन। धीरे धीरे मेरी निगाहें ने इस घाटी को पार किया और जहाँ यह हरे खेत, नदियाँ और वन क्षितिज के धुंधलेपन में नीले कोहरे में घुल जाते थे।
वहाँ पर कुछ छोटे पर्वत का आभास अनुभव किया।
उसके बाद बादल थे और फिर कुछ नहीं।
कुछ देर उन बादलों में निगाहें भटकती रह गई कि अकस्मात यानी अचानक फिर एक हल्का सा विस्मय यानी ताजुब होना
का धक्का
मन में लगा। इन बादलों ने उसे ढांप रखा था। वैसे यह जो सामने है उसका एक कोई छोटा सा बाल
स्वभाव वाला यानी सेल्फ सेंटर्ड शिखर बादलों की खिड़कियों से झांक रहा है।
में
हस्त्रिक मीन्स उमंग से चीख उठा, बर्फ, वो देखो। उस पर हिम दर्शन ने हमें जाने क्या भर दिया था।
एक क्षण के
सारी खिन्नता, निराशा और थकावट सब
छूमंतर हो गई।
हम सब व्याकुल हो उठे। अभी ये बादल छट जाएंगे और फिर हिमालय हमारे सामने खड़ा होगा, निरावृत। असीम सौंदर्य राशि हमारे सामने अभी अभी अपना घूंघट धीरे धीरे से खिसका देगी और और तब और तब सचमुच मेरा दिल धड़कता रहता था।
बुरी तरह
डाक बंगले के खान साहब ने बताया कि आप लोग खुशकिस्मत हैं साहब, आपसे पहले चौदह टूरिस्ट आए थे, हफ्ते भर बर्फ नहीं देखी।
पड़े रहे,
आज तो
आपके आते ही आसार खुलने को हो रहे हैं।
सामान रख दिया गया, पर सभी बिना चाय पिए सामने के बरमादे में बैठे रहे और अपलक सामने देखते रहे। बादल धीरे धीरे नीचे उतरते रहे थे और एक एक करके नए नए शिखरों की हिमरेखा हो रही थी और फिर सब खुल गया।
अनावृत
बाईं ओर से शुरू होकर दाईं ओर गहरे शून्य में धंसती जाती हुई हिम शिखरों के उबड़ खाबड़ रहस्यमय
रोमांचक श्रृंखला।
हमारे मन में उस समय क्या भावनाएं उठ रही थी? अगर बता पाता तो यह खरोंच, यह पीर ही क्यों रह गई होती। सिर्फ एक धुंधला सा संवेदन इसका अवश्य था।
कि जैसे बर्फ़ की सील के सामने खड़े होने पर मुंह पर ठंडी ठंडी भाप लगती थी, वैसे ही हिमालय की शीतलता माथे को छू रही है। सूरज डूबने लगा और धीरे धीरे ग्लेशियरों में पिघलकर केसर बहने लगा। बर्फ कमल के लाल फूलों में बदलने लगी। घाटियां गहरी पीली हो गई। अंधेरा होने लगा तो हम उठे, मुंह हाथ धोने और चाय पीने लगे। पर सब चुपचाप थे, गुमसुम, जैसे सब कुछ छीन गया हो या शायद सबको कुछ ऐसा मिल गया हो जिसे अंदर ही अंदर सहेजने में सब आत्मलीन होया या अपने में डूब गया हो। दूसरे दिन घाटी में उतरकर मीलों चलकर हम बैजनाथ पहुंचे, जहां गोमती बहती है। गोमती की उज्जवल जलराशि में हिमालय की बर्फीली चोटियों की छाया तैर रही थी। पता नहीं उन शिखरों पर कब पहुंचे, इसीलिए उस जल में तैरते हुए हिमालय से जो भरकर भेटा उसमें डूबा रहा। आज भी उसकी याद आती है तो मन पीड़ा उठता है। कल ठेले पर बर्फ को देखकर के मेरे मित्र जिस तरह स्मृतियों में डूब गए, उस दर्द को समझता हूँ।
अल्मोड़े
इसीलिए जब ठेले पर हिमालय की बात कहकर हंसता हूँ तो वे उस दर्द को भुलाने की ही बहाना है। वे बर्फ की ऊंचाइयां बार बार बुलाती है और हम है कि चौराहे पर खड़े ठेले पर लदकर निकलने वाली बर्फ को ही देखकर मन बहलाते हैं।
यही दर्द लेखक अपनी कहानी के द्वारा आप लोगों के सामने प्रस्तुत किए हैं।
धन्यवाद बच्चों। अगले अध्याय में क्वेश्चन आंसर के बारे में जानकारी प्रदान करूंगी।